दोस्तो नेचुल अलब्स केर में आपका फिर से एक बार स्वागत है मैं आपका अपना प्रसनल डॉक्टर एहमद आपकी सेवा में फिर से हाजिनू जैसे कि आपको पता है हम आपके लिए वे प्रोडक्ट वेनुस के लाते हैं जो बहुती अच्छे और कारगर और बहुती स सते होते हैं जैसे के दोस्तो आजकल आपको पता ये जो हमारी जिंनदगी वे भागदोर वाली जिंनदगी हो रही है और इसके चलते हुए हम अपनी हयल्थH का बिल्कुल विद्हान ने रख पाते और हमारी healthy ते डाउन हो गई तो दोस्तों यह जो हम आपको यह healthy टिप बताते हैं यह चोटे-चोटे tips होते हैं यह आप हमारी वीडियो को पूरी देखे और ध्यान से देखे यह आपके बहुत फायद है और जो आपके relative आपको लगता है कि और उन्हें हमारी वीडियो हमारी शेयर करें तो दोस्तों इससे पहले मैं आपको बता दू अगर आप हमारी चैनल पर ने हैं तो हमारी चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें और हमारी साथ बुरी वीडियो में जुड़े रहें देखा है यह स्काथ है जो कदाया लागा अलग अलग यह चीज में अलग अलग यूज होता है दोस्तों जेसे कि हमारा टायटल देखी लिए हो गहायो को मजबूत करने के लिए ये सर्दी चल लिए जिनके शरीर में पेन रहता है जिनके हाथों पेरों में द्रद होता है या जिनके घर में बड़े मावाब होते हैं जिनकी एचादे हो चुकी है उनके द्रद होता है तो दोस्तों ये जो मैं आपको तरीका पताने जा रहा हूं आप जेतुन के त पेरों में दरद होने लगता है तो दोस्तों आपको करना कुछ नहीं है शरीफ उनकी क्या करना इस जेतुन के तेल से आपको उनकी मालिश करनी है आपको उनके हातों पेरों के अच्छी तरीके से मालिश करनी है क्योंकि जेतुन का तेल के अंदर इस तरीके के विटामिन उखले हैं. तो आप जेतUN के तेन का यूज करें, जैसे आप जिसकी मसाज करेंगे, अपने सिर्में हफते में तीन बार इसकी मसाज करें, दस से पंदा मिनट और आपके सिर की जो भी शमस्या Од को बिल्कुल खتم हो जाएगी यह हड हड्यों को मजभूत करने के लिए और बालों को मजबूत करने के लिए बहुत ही फायदे बंदे दोस्तों जैसे कि आपको पता ही जेतुन का तेल आपको किसी भी पंसारी के दुकान पर एजली मिल जाएगा लेकिन आपको फिर भी डर है कि वहाँ पे लोकल मिलता है तो हम आपको अपनी वीडियो के न करें दो